हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे हैं। और मैं आज आपका पेपर लेके आई हूँ जो हमारा HTET का एग्ज़ाम हुआ था चार तारीख को, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर मैं पेपर के लेवल की बात करूँ बच्चों, बहुत ही आसान पेपर था, यानी कि ठीक है, जो जनरल सी बातें हमने क्लासेस में बोली हुई हैं, डिस्कस की हुई हैं, तो उसी में से सारा पेपर हमारा बना हुआ है। और जो भी पुराने बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये पेपर कैसा था, इसका लेवल कैसा था और आपके कितने मार्क्स में से कितने मार्क्स आपको मिले हैं। ठीक है बच्चों, तो फर्स्ट जो सेंटेंस था बच्चे वो हमारा वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से लिया गया है। Former student of a school और कॉलेज, बहुत बार डिस्कस किया हुआ है कि वो पुराने बच्चे जो किसी स्कूल से पास आउट होते हैं, किसी कॉलेज से पास आउट होते हैं, वो हमारे एल्यूमिनी कहलाते हैं। ठीक है, इसमें जो हमारा जो शब्द होता है सिंगुलर फॉर्म अगर बोलना हो तो हम इसको बोलते हैं A L U M N I U S, और जो हमारा एल्यूमिनस होता है हमारा सिंगुलर, पूरा यू एस कन्वर्ट होता है आई में, तो ये टर्म तैयार होती है एल्यूमिनी। तो काफ़ी बार हमने ये डिस्कस कर चुका है। आगे बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है बच्चे वो है नरेशन का क्वेश्चन था कि I am taking the children to the zoo tomorrow she said. अगर हम यहाँ पर बात करें बच्चे तो देखिए कि आ, हमेशा जब जब हम बात करेंगे I am taking the children to the zoo tomorrow, तो यहाँ पर कॉमन सेंस हमारी क्या रहेगी कि she told that she would be taking, she said that she will take the children, और उसके बाद फिर से विल लिख रखा है और विल लिख रखा है। तो बेटा सबसे पहले तो मुझे इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक दिख रही है, ठीक है। यहाँ पर जो आई के साथ एम लगा रखा है इसको हम I will पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि टुमेरो की बात की गई है तो सिंपल सा लॉजिक हमारा क्या है कि फ्यूचर की बात हो रही है, राइट। अगर हम बात करेंगे विल की, तो विल का पास्ट फॉर्म क्या होगा हमारा, वुड होगा। तो एक काम करो, आप सेकंड ऑप्शन को एलिमिनेट कर दो क्योंकि विल का विल लगा रखा है, ठीक है। आगे देखिए थर्ड में भी विल का विल लिख रखा है। उसके बाद she will take the children to the zoo she said, ये वैसे ही गलत हो गया। तो आपका आंसर यहाँ पर हो जाएगा she told that she would be taking the children to the zoo the day after, ठीक है। आप इसको डे आफ्टर टुमेरो भी कह सकते हो, टुमेरो को। और एक और तरीका है कि हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं ओवर मोरो। ओके बच्चों, तो इस तरीके से हम इसको रिलेट कर लेंगे। Next question, choose the correct synonym of. बच्चों बहुत ही सिंपल वर्ड आया हुआ था जीनियस, तो जीनियस का सिनोनिम वर्ड हमारा क्या हो जाता है भाई, टैलेंटेड। ओके, हैप्पी, चीयरफुल, ये हमारे खुशी, हैप्पीनेस के लिए वर्ड यूज़ होते हैं, तो मैं यहाँ पर इनको हटा देती हूँ और आपकी करेक्ट करेक्ट चॉइस हो जाती है यहाँ पे talented. Select the appropriate preposition for the blank.
He has not yet recovered, recovered from his illness आपको यहाँ पे कर देना था, ठीक है। रिकवरी फ्रॉम होती है हमारी, और आगे हमने लिख रखा है इलनेस, तो यहाँ पे आपका इन, ओवर, एट सारे एलिमिनेट हो जाते हैं। आगे बढ़ लेते हैं next question. Choose the option that brings out the meaning of the underline idiom. बच्चों बहुत ही बार इसकी मैंने पूरी कहानी भी आपको समझा रखी है कि जंगल में तीन एनिमल होते हैं, एक लाइन होता है, लाइन कहता है कि भाई शिकार करके लाओ, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि वो शिकार का एक मान लीजिए इतना टुकड़ा करके लाते हैं, ठीक है। अब लाइन क्या कहता है कि हम चार लोग हैं तो इसको चार हिस्सों में बांट लो, ठीक है। अब क्या होता है, एक लाइन को मिलता है, बाकी तीन एनिमल को मिलते हैं। पूरी कहानी है बच्चों इसकी माइथोलॉजी की। लेकिन क्या होता है, लाइन कहता है कि मुझे उस नाम का भी तो दो क्योंकि मैं जंगल का राजा हूँ, तो एक हिस्सा और ले लेता है। अब हिस्से बचे दो, एनिमल कितने, तीन। अब लड़ाई तो होनी है। अब लाइन फिर से एक चाल खेलता है कि तुम्हारी लड़ाई भी तो मैंने सुलझाई है, इसलिए एक हिस्सा मुझे और दो। अगर आप कुल मिला के देखोगे तो लाइन के पास हमारे टोटल पार्ट में से कितने बचे, ये देखो टोटल हमारा ये हिस्सा है, इसमें से लाइन ने तीन हिस्से ले लिए हैं, एक सिर्फ एनिमल के लिए बचा है। अगर हम टोटल में देखेंगे तो मेजर पार्ट हमारा ये है, और मेजर पार्ट किसको मिला है, लाइन को। और इसीलिए इस ईडियम का मतलब होता है मेजर शेयर, यानी कि major part of something, major part of something. अगर तीन दोस्त पिज़्ज़ा खा रहे हैं, अगर उसमें से एक दोस्त सबसे बड़ा पार्ट खा जाता है तो हम कह सकते हैं कि he has eaten the lion share. Okay guys, तो ऐसे हम अपनी डे टू डे लाइफ में इसको यूज़ करते हैं और यही आपकी ईडियम थी। नेक्स्ट वर्ड बच्चों एंटोनिम पूछा गया है। ग्लूमी का मतलब क्या होता है, उदास। जैसे हमने फनी वे में इसको ऐसे याद किया था कि गोलू ने आज ओम का उच्चारण नहीं किया इसलिए वो उदास है, फनी वे में जो मैं वोकेबलरी आपको करवाती हूँ इस तरीके से। तो इसका ऑपोजिट वर्ड आपको देखना था तो आपका आंसर हो जाएगा चीयरफुल, क्योंकि प्रेज नहीं हो सकता, कोर्स नहीं हो सकता, डिसमल फिर से उदास होता है, निराश होता है, तो ये वैसे ही गलत हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर ध्यान रहे एंटोनिम बताना है, ओके, क्योंकि आपको कंफ्यूज जरूर किया जाता है कि प्रेज का सिमिलर वर्ड हम क्या बता देते हैं, जैसे ग्लूमी है तो ग्लूमी का डिसमल बता सकते थे आप, लेकिन ध्यान रहे एंटोनिम पूछा गया है, तो एंटोनिम के हिसाब से आपका आंसर जाना चाहिए चीयरफुल। आगे बढ़ लेते हैं। Choose the appropriate conjunction. Conjunction लगानी थी बच्चों कि आई शैल नॉट गो, मैं नहीं जाऊंगी, अनलेस I am invited, जब तक मुझे इनवाइट नहीं किया जाता। तो बच्चों ध्यान दो, मैंने कंजंक्शन में भी पढ़ाया है, कंडीशनल सेंटेंसेस में भी पढ़ाया है। अनलेस और अनटिल में क्या डिफरेंस है? अनटिल हमेशा टाइम के सेंस में यूज़ होता है, अनलेस हमेशा कंडीशन बताता है एक्शन की। तो कोई भी व्यक्ति किसी पार्टी में कब तक नहीं जाएगा जब तक उसको इनवाइट नहीं किया जाए। इनवाइट करना हमारी एक एक्शन है, तो कंडीशन यहाँ पर एक्शन की है, तो इसलिए आपको आंसर करना है यहाँ पे अनलेस। आगे बढ़ लेते हैं next question. Who has been using my typewriter said mother. आपको यहाँ पर क्या चेंज करना था?
Change the narration, narration change करनी थी। तो देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें तो हु हैज़ बीन, नरेशन में हमेशा टेंस चेंज होता है बच्चों, तो हैड बीन आपके ऑप्शन में होना चाहिए। एक बार चेक करके आते हैं सभी ऑप्शन में। फर्स्ट ऑप्शन में देखिए क्या लिख रखा है, हैज़ बीन, काट दो इसको। नेक्स्ट में देखिए लिख रखा है वॉज यूजिंग, काट दो इसको। और फोर्थ में देखिए ज़बरदस्ती इसको पैसिव बनाने की कोशिश की गई है, तो इसलिए ये भी आपका एलिमिनेट हो जाएगा। Mother asked who had been using her typewriter, और ये आपका हो जाएगा बच्चों यहाँ पे करेक्ट आंसर। ओके गाइस, तो आपको यहाँ पर करना था 53 में third answer. Select the correct meaning of the underline phrasal verb. Who can say what will turn up next. यहाँ पर जो फ्रेजल वर्ब का इस्तेमाल हुआ है बच्चे वो ये है कि क्या होगा। Who can say, कौन कह सकता है, what will turn up next, भी आगे क्या होगा। तो होगा के सेंस में अगर हम बात करेंगे तो हैपन आपको यहाँ पे यूज़ करना था। मैंने फ्रेजल वर्ब में काफ़ी सारा बताया था कि टर्न अप का मतलब आना भी होता है। जैसे कि मैं ये पूछूं कि a few people turn up for the show, बहुत ही कम लोग जो थे वो शो देखने आए। तो काफ़ी सारे ऐसे एग्जाम्पल हमने करे हुए हैं। तो यहाँ पर आपका जो अप्रोप्रिएट आंसर होगा वो होगा हैपन। आगे बढ़ लेते हैं next question. Choose the part of sentence that has error. बच्चों बहुत बार मैंने एक बात आपको पढ़ाई है कि हम इंग्लिश में प्रेपोजिशन क्यों यूज़ करते हैं। आप मेरी वीडियोज़ लिस्ट में जा कर के नीचे से आठवीं क्लास अगर आप देखोगे आपको ये पता लग जाएगा बच्चों कि why we use preposition in English grammar. हम रटेंगे नहीं, बिल्कुल आई ओपनिंग लेक्चर है बच्चों, थोड़ा सा टाइम स्पेयर करिए और वो वीडियो देखिए आप, ठीक है। अगर हम यहाँ पर बात करेंगे, और मैंने एज इट इज़ एग्जाम्पल भी ये करवा रखा है कि she resembles her father. Resemble का मतलब होता है हम शक्ल होना, ठीक है। कोई भी सेंटेंस हमारा एस वी ओ कॉम्बिनेशन में होता है, कभी भी प्रेपोजिशन नहीं लगेगी, क्लियर। तो यहाँ पर जो बात आई है वो ये है कि रिजेंबल वाले पार्ट में आपको टू नहीं लगाना, तो आप यहाँ पर एरर करके आएंगे बी पार्ट में, ये जो हमारा बी पार्ट है, क्योंकि रिजेंबल के आगे हम टू नहीं लगाएंगे, राइट। तो ये हमारा मतलब था। आगे बढ़ लेते हैं next question. Select the correct tense form from the option given. When I first to this house be a very quiet area. अगर हम यहाँ पर बात करें बच्चों तो व्हेन का इस्तेमाल यहाँ पर जो हुआ है वो टाइम के लिए यूज हुआ है कि जब मैं पहले आया, तो सिंपल कॉमन सेंस की बात क्या थी कि पास्ट टेंस तो होगा। ध्यान दो, यहाँ पर अगर आपको कोई लॉजिक नहीं आता था, कुछ भी नहीं पता था, तो भी आप एक चीज़ ये चेक कर सकते थे कि पहले व्यक्ति आया है, इसका मतलब ये घटना हो चुकी है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम फर्स्ट को उड़ा देते हैं, कारण क्योंकि आई अगर सब्जेक्ट है तो कम्स तो वैसे भी नहीं हो सकता, कॉमन सेंस ये थी, ठीक है। अब ये देखिए कमिंग इज एम आर के बिना हमारे आई एन जी फॉर्म कभी नहीं आएंगे, ठीक है, तो ये मैं इसलिए अलग कर देती हूँ। आगे देखिए कि इट, इट के साथ अगर मैं ये सोचूं कि यहाँ पर जो कम है कम अगर प्रेजेंट टेंस है हमारा, अगर ये थर्ड होता, जैसे कि क्या होता है कम केम कम होता है, तो हैज़ हैव हैड तो होना चाहिए, इसका मतलब ये प्रेजेंट टेंस है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, दूसरा जो पार्ट है उसमें इट का इस्तेमाल हुआ है, तो इट के साथ आर तो कभी आता ही नहीं। अगर आपको कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं आता था तब भी आपका आंसर यहाँ पर होता सेकंड, ठीक है, कि when I first came to this house it was a very quiet area. तो यहाँ पर ये आपको सही आंसर करना था, ठीक है। कोई रूल काम नहीं आ रहा बच्चों, सिंपल कॉमन सेंस से क्वेश्चन सोल्व हो रहे हैं। Select the correct tense form from the option given. Peter to come in quietly but his mother him. यहाँ पर भी बिल्कुल वही लॉजिक है बच्चे कि यहाँ पर पीटर से पहले देखिए I N G form तो हम नहीं लगा सकते, तो दूसरे को तो वैसे ही एलिमिनेट कर दो। Was trying and was hearing, ऐसा नहीं कह रहे हम, हियर का मतलब यहाँ पर I N G form से हमारा नहीं है। और is trying present tense हो जाएगा। Mother hears, common simple present tense का इस्तेमाल हम कब करते हैं, जब हम रूटीन एक्शन की बात करते हैं। ये जो काम हुआ है ये रूटीन एक्शन से हटकर है। हम ये नहीं कह रहे कि हमेशा ही वो धीरे से आता है और उसकी माँ सुन लेती है, ऐसा नहीं कह रहे, वो धीरे से आया। मैंने टेंस की काफ़ी सारी वीडियोस में आपको पढ़ाया है, रूटीन एक्शन से हटकर जो काम होता है वो हमेशा we to होता है। Are you getting? तो आपको यहाँ पर आंसर करना था भाई first, tried and heard him, तो ये आपका आंसर यहाँ पर होना चाहिए। नेक्स्ट दो क्वेश्चन जो पूछा गया है बच्चों पैसिव वॉइस से पूछा गया है और बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Bees make honey, simple present tense उसने दे रखा है। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन को इसलिए एलिमिनेट करिए क्योंकि मेक यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म लिख रखा है। आप जानते हो वॉइस चेंज करते हैं हमेशा थर्ड फॉर्म हमें चाहिए होती है, ठीक है। बीज आर मेकिंग हनी, ये वैसे ही एलिमिनेट हो गया आपका। अब आपका जो कन्फ्यूजन था वो ये था कि हनी के साथ आर आएगा या इज आएगा। बच्चों जितने भी हमारे अनकाउंटेबल नाउन होते हैं, अनकाउंटेबल नाउन के आगे कभी भी हम एस ई I S नहीं लगाते। प्लस में हमने ये देखा हुआ है कि वर्ब हमेशा सिंगुलर होती है। मैंने अपनी थ्योरी क्लासेस में पढ़ाया हुआ है कि मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट नाउन से बिलोंग करने वाला कोई भी शब्द, मटेरियल यानी कि एम, एब्स्ट्रैक्ट यानी कि ए। और मैंने एक ट्रिक बनाई थी कि माँ का प्यार हमेशा अनकाउंटेबल होता है, माँ का प्यार हमेशा अनकाउंटेबल होगा। तो अगर मैं बात करूँ तो मनी, सॉरी, जो हनी शब्द है ये हमारा मटेरियल है, और मटेरियल शब्द के आगे कभी भी ऐसी I S नहीं लगाते, कभी आपने हनीज भी नहीं लिखा देखा होगा, राइट। और वर्ब हमेशा कैसे यूज करोगे, सिंगुलर। क्लियर। तो आपको यहाँ पर आंसर करना था बच्चे जी फोर्थ, थर्ड आप एलिमिनेट कर देंगे। क्लियर हुआ? तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन देखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आ रहा है कि somebody has put out the light.
अगर हम यहाँ पर देखें वॉइस का ही अगेन हमारा क्वेश्चन पूछा गया है और हैज़ पुट यहाँ पर क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, तो आपको यहाँ पर कन्वर्ट करना पड़ेगा, टेंस चेंज नहीं करना, सिर्फ बीन लगाना है। तो आप सबसे पहले फर्स्ट को एलिमिनेट करेंगे क्योंकि हैज़ पुट लिख रखा है। आप नेक्स्ट देखेंगे बच्चे, the light has been put out by somebody. एक बार नीचे के भी चेक करके आते हैं। फोर्थ हमारा बीइंग की वजह से एलिमिनेट हो चुका है। Somebody has been out to, ये बिल्कुल ही एलिमिनेट हो गया आपका। तो आपको यहाँ पर आंसर करना है सेकंड, ठीक है। लाइट हमारा ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर आना चाहिए, the light has been put out by somebody. तो ये आपको ध्यान में रखना था और यही हमारा क्वेश्चन है। आगे बढ़ लेते हैं next question. Select the correct preposition for blank. I shall do it, मैं इस काम को करूंगी, तो यहाँ पर हमें बोलना पड़ेगा खुशी से, यानी कि विद प्लेजर। तो ये आपका आंसर होना चाहिए था। इन यहाँ पर एलिमिनेट हो जाएगा, अबाउट यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा, ओवर यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएगा। तो ये था बच्चों हमारा आज का जो कंप्लीट आपका HTET का जो पेपर था। और मुझे नहीं पता बच्चों ये पीआरटी का है या टीजीटी का है, क्योंकि मेरे पास ये बस एक पेपर आया था और मैंने नहीं देखा इसको ध्यान से। तो जैसा भी था पेपर बहुत आसान था। जो बच्चे मेरे एप्लीकेशन से पढ़ रहे हैं और उन्होंने अगर मेरी अच्छे से क्लासेस लगाई हैं तो वो ज़रूर एक बार विचार करेंगे कि जो उन्होंने पढ़ा था क्या उसी में से सारा आया है, ठीक है, क्योंकि मेरे हिसाब से तो मैंने बता दिया कि सारा पेपर वहीं से है, ठीक है। और अगर कोई बच्चा इस तरीके से बिना रूल के इंग्लिश पढ़ना चाहता है तो बच्चों गूगल प्ले स्टोर पे मेरा एप्लीकेशन है Pannu's English Classes के नाम से, राइट। आप वहाँ जा कर के पूरा रिकॉर्डेड बैच ले सकते हो जिसमें बिना रूल के पूरी इंग्लिश पढ़ाने की कोशिश की गई है। इसी चैनल पे आपको 150 प्लस मेरी वीडियोस मिल जाएंगी। आप कोई भी रैंडम वीडियो उठा के देखिए और देखो कि हम कैसे टीच करते हैं। ऑफलाइन क्लासेस के लिए हिसार के रेड स्क्वायर मार्केट में हमारी अकेडमी है जहाँ पर हमारी रेगुलर क्लासेस चलती हैं। क्लियर बच्चों? तो आगे मैं किसी और सेशन के सेशन में आपके साथ मिलूँगी। जब तक आप अपना ध्यान रखिए और ये सब वीडियो देखने के लिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करने के लिए सभी का धन्यवाद। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट किसी सेशन में।